अगर आपकी एज भी 18 प्लस हो गई है तो कैसे आप ऑनलाइन घर बैठे हुए अपने new voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही ऑनलाइन voter id card बनवाने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी, उसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना new voter ID card के लिए अप्लाई करेंगे और उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और फिर आपको यूआरएल में टाइप करना है नेशनल वोटर की मेन पोर्टल जो कि है nvsp.in। इसकी मेन वेबसाइट पे आपको आ जाना है। इसका यूआरएल नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पे आने के बाद देखिए आप को यहाँ पे काफ़ी सर्विस मिलेगी। आपको voter id card के अंदर आप करेक्शन कर सकते हैं, voter id card को डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से वोटर लिस्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही अपना नेम सर्च कर सकते हैं वोटर लिस्ट के अंदर। लेकिन मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप new voter ID card के लिए अप्लाई करेंगे। तो इसके लिए देखिए आपको ऑप्शन मिलता है रजिस्टर या न्यू इलेक्टर वोटर। तो इसके लिए आपको यहाँ पे कुछ भी करने के लिए आपको सबसे पहले लॉगिन करना होगा या रजिस्टर करना होगा इस पोर्टल पे। तो लॉगिन रजिस्टर के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अगर आपने पहले लॉगिन किया हुआ है तो यूजर नेम पासवर्ड देके कैप्चा देके आप लॉगिन कर लीजिएगा। अदरवाइज आपने लॉगिन नहीं किया, फर्स्ट टाइम आ रहा है, तो आपको don't have account register as a new user के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर देना है जो अभी वर्किंग में है वो मोबाइल नंबर देना है, फिर कैप्चा फिल करना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर देता हूँ। मोबाइल नंबर देने के बाद कैप्चा फिल करता हूँ। कैप्चा फिल करने के बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दिए हुए मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा जिसको आपको एंटर ओटीपी के ऑप्शन पे फिल करना है और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका जो मोबाइल है वो वेरीफाई हो जाएगा यहाँ पे। और अब आपको यहाँ पे देखिए अगर आपका voter id card बना है तो आप I have EPIC number इसमें आपको सेलेक्ट करना है और अपने यहाँ पे इपिक नंबर, ईमेल, पासवर्ड देके कंफर्म करके रजिस्टर कर लेना है। अदरवाइज आप new voter ID card बनवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सेकंड ऑप्शन चूज कीजिए, I don't have EPIC number. इसके बाद आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम देना है, जो भी आपका फुल नेम है आपके डॉक्यूमेंट में वो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दे देना है। इसके बाद आपको एक ईमेल देनी है जो कि वर्किंग में होनी चाहिए। ईमेल देने के बाद आपको पासवर्ड सेलेक्ट करने हैं। आप यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड चूज कीजिएगा। तो यहाँ पे अपना पासवर्ड दीजिए, उसके बाद कंफर्म कीजिए पासवर्ड, सेम पासवर्ड, और फिर रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। जैसे आप रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप इस पोर्टल के अंदर रजिस्टर हो जाएंगे और ऑटोमेटिकली आप लॉगिन यूज़र नेम पासवर्ड के ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पे अब आपको अपना यूज़र नेम देना है, यानी आपको जो ईमेल आपने दिया है अभी या फिर मोबाइल नंबर जो आपने दिया है वो यहाँ पे देना है। उसके बाद पासवर्ड देना है अपना और फिर कैप्चा दे के लॉगिन करना है। जैसे ही आप कैप्चा दे के लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप इस पोर्टल के अंदर एंटर हो जाएंगे और पोर्टल के अंदर एंटर होने के बाद अब आपको new voter ID card के लिए अप्लाई करना है। तो देखिए आपको यहाँ पे new voter ID card के लिए अप्लाई करने के लिए एक ऑप्शन मिलता है फ्रेश एनरोलमेंट, जो कि लेफ्ट साइड में है, पहला ही पॉइंट है, इस पर आपको क्लिक करना। यहाँ पे वो आपसे सिटीजनशिप पूछता है। अगर आप इंडिया से बिलोंग करते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन चूज कीजिए, अदरवाइज आप सेकंड ऑप्शन चूज कीजिएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन चूज कर लेता हूँ। इसके बाद सेलेक्ट करना है अपना स्टेट, जिस स्टेट में आप अपना voter id card बनवाना चाहते हैं वो आप स्टेट सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कीजिए।
अब यहाँ पे आपको, आपको कुछ प्रोसेस कंप्लीट करने होंगे, कुछ स्टेप कंप्लीट करने होंगे। पहला आपका आता है एड्रेस का। यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट करनी होगी अपनी असेंबली नेम, जो भी आपकी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी नेम है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है, या आप अपने फैमिली के आधार कार्ड में देख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरी बागपत पड़ती है, मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए आपको सेलेक्ट करना है स्टेट्स, आपका सेलेक्ट रहेगा। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, किस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप रहते हैं वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। साथ में आपको फिर यहाँ पे अपना एड्रेस देना है, जो कि आपका हाउस नंबर आएगा, आपका एरिया लोकेलिटी आएगा, आपका आपका टाउन आएगा, विलेज आएगा, नेम आएगा, पोस्ट ऑफिस का नेम आएगा, आपका पिन कोड देना है आपको यहाँ पे। एड्रेस फिल करने के बाद अब आपको यहाँ पे डेट सेलेक्ट करनी है, किस डेट से आप इस एड्रेस पे रह रहे हैं, यानी आपका जन्म से ही आप इस एड्रेस पे रह रहे हैं तो अपनी आप डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। अगर दो साल एक साल पहले आप यहाँ पे इस एड्रेस पे आए हैं तो वो डेट आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो आप यहाँ पे अपनी डेट डाल दीजिएगा, आपके यहाँ कब से रह रहे हैं यहाँ पे। अब आपको अपलोड करना है डॉक्यूमेंट, जो कि आपको एड्रेस प्रूफ के तौर में एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जो कि डॉक्यूमेंट का साइज़ होना चाहिए वो दो एम बी के आसपास होना चाहिए और उसका फॉर्मेट जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। और डॉक्यूमेंट आप कौन-कौन से देख सक दे सकते हैं उसके लिए देखिए टाइप्स ऑफ डॉक्यूमेंट में आप एड्रेस प्रूफ में क्या दे सकते हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें आप पासपोर्ट दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, राशन कार्ड दे सकते हैं, वाटर बिल दे सकते हैं, टेलीफोन बिल दे सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं, गैस कनेक्शन बिल दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपनी फैमिली का कोई भी यहाँ पे दे सकते हैं वाटर बिल, अगर आपके पापा के नाम है, मदर के नाम है तो यहाँ पे वो डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं है, तो ऑफलाइन में आपको आधार कार्ड के थ्रू ही आप अपना voter id card बनवा सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने फैमिली का कोई भी एड्रेस प्रूफ के तौर पे यूज कर सकते हैं। राशन कार्ड मेन नहीं रहता है, राशन कार्ड में आपका नेम जरूर होगा तो आप राशन कार्ड को यूज कर सकते हैं एड्रेस प्रूफ के तौर पे। एड्रेस प्रूफ में डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आपको देना है अपनी फैमिली का कोई भी एक voter ID card नंबर देना है और नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में डेट ऑफ बर्थ की इन्फॉर्मेशन देनी होगी। सबसे पहले आपको अपना यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर करना होगा, तो राइट डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे एंटर कीजिए जो आपके डॉक्यूमेंट में मेंशन होगी। इसके बाद अपना टाउन या विलेज का नेम आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। इसके बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको देखिए अपलोड करना है डॉक्यूमेंट, यानी यहाँ पे आपको अपना एज प्रूफ का डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट आपका जेपीजी फॉर्म में होना चाहिए और उसका मैक्सिमम साइज़ दो एम बी होना चाहिए। अब एज प्रूफ में आप क्या क्या दे सकते हैं, देखिए टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे शो करेगा। इसमें आप बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हैं, मार्कशीट दे सकते हैं फिफ्थ से एट तक की, इंडियन पासपोर्ट दे सकते हैं, PAN card, driving licence, Aadhaar card. तो आप यहाँ पे आधार कार्ड भी चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पैन कार्ड चूज़ कर रहा हूँ और फिर पैन कार्ड की जो मेरी फाइल है उसको मैं यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। और जो फाइल होनी चाहिए वो जेपीजी फॉर्म में होनी चाहिए और दो एम बी का उसका साइज़ होना चाहिए। तो मैं अपना पैन कार्ड यहाँ पे दे दिया है। इसके बाद पैन कार्ड देने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही मैं नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करूँगा मैं नेक्स्ट स्टेप पे आ जाऊँगा। नेक्स्ट स्टेप में देखिए आपको यहाँ पे क्या फिल करना है, यहाँ पे देना है पर्सनल डिटेल। तो यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल फिल करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नेम फिल करना है, जो भी आपका करेक्ट नेम है आपके डॉक्यूमेंट में वो आप यहाँ पे फिल कीजिएगा। फिर आप अपना सर नेम डालिएगा, सरनेम डालने के बाद आपको सेलेक्ट करना है जेंडर, आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका जेंडर है। साथ में फिर अब एंटर करना है आपको फादर डिटेल। तो फादर में आपको रिलेशन देना है कि आपका फादर क्या रिलेशन है, आपका मदर का डिटेल दे रहे हैं आप यहाँ पे फादर की डिटेल दे रहे हैं। तो यहाँ पे फादर की डिटेल दे रहा हूँ, तो यहाँ पे फादर सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर फादर का नेम दे देता हूँ एप्लीकेंट की फादर का नेम। तो यहाँ पे नेम देने के बाद सर नेम दे सकता हूँ। सर नेम देने के बाद उसको आपको देखिए यहाँ पे अपलोड करनी है अपनी फ़ोटोग्राफ, जो आपकी रिसेंट फोटोग्राफ है यहाँ पर आपको अपलोड करनी है। तो यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे जाना है। अब देखिए यहाँ पे आपको एक न्यू विंडो ओपन होगी। तो यहाँ पे देखिए आपको अपना फ़ोटो सेलेक्ट करना है। उसके लिए देखिए आप चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और जहाँ पे आपकी फ़ोटो है रिसेंटली वो आपकी ए फोर साइज़ फ़ोटो वो आपको ले लेनी है। और देखिए इसमें आपकी फ़ोटो मेरी यहाँ पे थोड़ा उल्टी आ रही है तो इसको मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। आप इसको अपना एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ओपन ऊपर एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे उसको एडजस्ट करने का, तो आप इस पर क्लिक करते रहिए, आपकी ये रोटेट होती रहेगी। और जब आपकी ये आपके एडजस्ट हो जाएगी तो एडजस्ट होने के बाद आपको क्लिक करना है। देखिए आपको मिलेगा गेट प्रीव्यू के ऑप्शन पे। जैसे ही आप गेट प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन शो होगा जिसमें आपको अपनी फ़ोटो को सेव कर लेना है या फिर क्लोज कर सकते हैं अगर सही फ़ोटो नहीं आई है। तो यहाँ पे मैंने अपना फ़ोटो सेव कर लिया और नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद देखिए यहाँ पे डिटेल देनी है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन। अगर आप फिजिकल हैंडीकैप है तो आप इसमें अगर आपको कोई दिखाई नहीं देता, आप बोल नहीं सकते, या आपको डिसेबिलिटी है या कोई ज़्यादा डिसेबिलिटी तो आप दे सकते हैं। अदरवाइज आप ईमेल आईडी फिल कीजिए, मोबाइल नंबर फिल कीजिए, ये भी ऑप्शनल है। इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको अपना प्लेस देना है जहाँ पे आप फॉर्म फिल कर रहे हैं उसका प्लेस दे देना है और फिर इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगी और आपके पास एप्लीकेशन का प्रीव्यू आपको शो करेगा। इसको आप अच्छे से रीड कर सकते हैं, इसको आप प्रिंट भी निकाल सकते हैं। तो आप इसको अच्छे से यहाँ पे देख लीजिए। अगर आपने कोई मिस्टेक की है तो वापस आप बैक जाके इसको ठीक कर सकते हैं। इसके बाद आप अपनी एप्लीकेशन में कोई करेक्शन नहीं कर सकते हैं। तो अगर आपकी एप्लीकेशन सही है, आपके आपने जो इन्फॉर्मेशन दी है वो अच्छी तरह से आपने चेक कर लिया और वो आपका करेक्ट है, तो आपको क्या करना है, सिंपल स्क्रॉल डाउन करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको स्क्रीन पे एक रेफरेंस आईडी जनरेट होगी जिससे आप अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। इसी से ही आप अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक करेंगे। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके लिए देखिए दोस्तों करना क्या है, आपको ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे जाना है। इसमें आप अपनी रेफरेंस आईडी नंबर डालेंगे और ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो देखिए आपको यहाँ पे स्क्रीन पे शो करेगा कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो एक्सेप्ट कर ली गई है, यानी वो सबमिट हो चुकी है। तो इसको अब थोड़ा टाइम लगेगा, यानी फोर्टीन डेज़ का इसका जो टाइम पीरियड है, फोर्टीन डेज़ में आपका ये voter id card बन के रेडी हो जाएगा। तो ये आपका जो प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाएंगे। तो जब आप इसको दोबारा चेक करेंगे सेम पोर्टल पे आके आपको ट्रैक स्टेटस ऑनलाइन के ऑप्शन पे जाके आप अपना रेफरेंस आईडी नंबर दीजिए और स्टेटस चेक कर सकते हैं। अगर कंप्लीट हो गया है, एक्सेप्ट हो गया है आपका, तो आपका voter id card बन के रेडी हो गया है। अगर रिजेक्ट हो गया है तो आपको दोबारा अप्लाई करना है और अपने डॉक्यूमेंट सही तरीके से अपलोड करने हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप new voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी और जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और साथ में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको फॉर्म फिल करते वक्त तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं वहाँ पे आपका इसका आंसर ज़रूर दूंगा।